जय हिंद, स्वागत है टारगेट विद वारिस में। आज की क्लास में पढ़ेंगे क्रिया, परिभाषा, भेद और उदाहरण। kriya ki paribhasha, भेद और उदाहरण को आज की क्लास में समझने वाले हैं। इससे पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है, यदि आप चैनल पे पहली बार हैं, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। आइए शुरू करते हैं, देखते हैं, समझते हैं क्रिया की परिभाषा क्या होती है, इसके भेद और उदाहरण को देखेंगे। सबसे पहले देखेंगे क्रिया की परिभाषा। जिस शब्द के द्वारा किसी कार्य के करने या होने का बोध होता है उसे क्रिया कहा जाता है। वह शब्द जिसके द्वारा वाक्य के अंदर किसी कार्य के करने या होने का पता चलता है वह क्रिया कहलाता है। संस्कृत में क्रिया रूप को धातु कहते हैं। संस्कृत में जो क्रिया का रूप होता है वह धातु के नाम से जाना जाता है। हिंदी में इन्हीं धातुओं के साथ, संस्कृत की जो धातुएं होती हैं उन्हीं धातुओं के साथ जब ना का प्रयोग कर दिया जाता है, उन्हीं धातुओं के अंत में जब ना लगा दिया जाता है तो वह हिंदी में क्रिया के रूप में प्रयोग होने लगता है। उदाहरण से देखेंगे, जैसे कि खाना, खाना, पीना, पढ़ना, लिखना, दौड़ना, ये सभी क्या है, क्रिया है। खाना, पीना, पढ़ना, लिखना, दौड़ना, इन सब के अंत में ना जुड़ा हुआ है। यह पहचान है क्रिया का। क्रिया को संस्कृत में धातु के नाम से जाना जाता है। जो क्रिया होता है वो संस्कृत में क्रिया रूप को धातु कहते हैं और इन्हीं धातुओं के साथ ना लगता है तब यह हिंदी में क्रिया बन जाता है। यहाँ पर देखेंगे क्रिया के उदाहरण। क्रिया के उदाहरण नीचे दिए गए हैं, जैसे अजीत पढ़ रहा है, अंशुल क्रिकेट खेल रहा है, भावेश खेल रहा है, जॉन एडम्स पुस्तक पढ़ रहा है। यहाँ पे आपको क्रिया की अगर पहचान करनी हो इन सभी चार वाक्यों में, तो आप कहाँ पे क्रिया देखेंगे? जो पढ़ना है, जो कार्य हो रहा है, यहाँ पे कार्य क्या हो रहा है, खेलना, यहाँ पे कार्य खेलना हो रहा है, और चौथे में फिर पढ़ने का कार्य हो रहा है। तो खेलना और पढ़ने का जो कार्य हो रहा है, खेलने और पढ़ने का जो कार्य हो रहा है, यही इस वाक्य में क्रिया है। अब देखेंगे क्रिया के भेद। क्रिया के कितने भेद होते हैं, क्रिया के कितने प्रकार होते हैं। तो क्रिया के सामान्यतः दो भेद होते हैं, जैसे सकर्मक क्रिया और अकर्मक क्रिया। ये सकर्मक क्रिया और अकर्मक क्रिया, ये क्रिया के सामान्यतः दो प्रकार या दो भेद होते हैं।
पहला देखेंगे सकर्मक क्रिया किसे कहते हैं। सकर्मक क्रिया वे क्रियाएं जिनका प्रभाव वाक्य में प्रयोग किए गए कर्ता पर न पड़ करके कर्म पर पड़ता है, अर्थात वाक्य में क्रिया के साथ कर्म का होना सकर्मक क्रिया कहलाता है। जब वाक्य में क्रिया का प्रभाव कर्ता पे न पड़ करके कर्म पर पड़ता है, क्रिया का फल किस पे पड़ता है, कर्म पे पड़ता है, तब वह क्रिया सकर्मक क्रिया कहलाती है। जैसे कि सीता खाना बना रही है, अब ये उदाहरण है। अब सीता बना रही है, अब बनाना यहाँ पे क्रिया है। अब सीता बना रही है तो क्वेश्चन मार्क होगा कि सीता क्या बना रही है। जो ये प्रश्नवाचक चिन्ह लग रहा है इसका जवाब कहाँ से मिल रहा है, खाना से मिल रहा है कि सीता क्या बना रही है। तो सीता खाना बना रही है, तो बनाने का जो फल है वो कहाँ पे पड़ रहा है, वो खाना पे पड़ रहा है, और खाना क्या यहाँ पे कर्म है। इस प्रकार से जब क्रिया का फल कर्म पर पड़ता है तब वो सकर्मक क्रिया कहलाती है। जैसे रमेश बाजार जा रहा है, अब रमेश जा रहा है, कहाँ जा रहा है, तो बाजार जा रहा है। तो जो बाजार रिप्लाई हमें मिल रहा है जाने का, ये यहाँ पे एक बाजार कर्म है। तो जाने की जो क्रिया है ये कैसी क्रिया है, सकर्मक क्रिया है। उसी तरह सुरेश पानी पी रहा है। सकर्मक क्रिया के भी दो भेद होते हैं। पहला होता है एक कर्मक क्रिया और दूसरा द्विकर्मक क्रिया। एक कर्मक क्रिया जब वाक्य में क्रिया के साथ एक कर्म प्रयुक्त हो तो उसे एक कर्मक क्रिया कहा जाता है। जैसे कि राम आम खा रहा है, यहाँ पे जो है एक ही कर्म का प्रयोग हुआ है क्रिया के साथ, तो ये एक कर्मक क्रिया होगा। वहीं पे जब वाक्य में क्रिया के साथ दो कर्म प्रयुक्त होते हैं उसे द्विकर्मक क्रिया कहा जाता है। जैसे अध्यापक छात्रों को गणित पढ़ा रहे हैं, अब यहाँ पर जो पढ़ाने की क्रिया है इसके साथ छात्र भी प्रयोग में आया है और गणित भी आया है, तो अब ये दो कर्म है यहाँ पे, छात्र भी कर्म है और गणित भी कर्म है। तो इसलिए जब एक क्रिया के साथ दो कर्म आते हैं तो द्विकर्मक क्रिया कहलाता है, जब एक कर्म आएगा तो एक कर्मक क्रिया कहलाएगा। ये दोनों भेद सकर्मक क्रिया के होते हैं। अब अगला देखेंगे जो दूसरा भेद होता है अकर्मक क्रिया। वे क्रियाएं जिनके साथ कर्म ना प्रयुक्त होता हो तथा क्रिया का प्रभाव प्रयुक्त कर्ता पर पड़ता हो उसे अकर्मक क्रिया कहते हैं। जब वाक्य में क्रिया का प्रभाव कर्म पर न पड़ के कर्ता पर पड़ेगा तो वहाँ पे अकर्मक क्रिया होगा। जैसे रीता रोती है, सीता खाती है, राम बैठा है, तो यहाँ पे जब कर्ता के बाद क्रिया का प्रयोग किया गया है तो कोई प्रश्नवाचक चिन्ह यहाँ पे नहीं लग रहा है।
अपने आप में वाक्य पूर्ण हो जा रहा है। सीता खाती है, कोई प्रश्नवाचक चिन्ह नहीं है। राम बैठा है, रीता रोती है। तो यहाँ पे जो रोना, खाना और बैठने की जो क्रिया है, इसका प्रभाव कर्ता पे पड़ रहा है, न कि कर्म पर। तो जब क्रिया का प्रभाव कर्ता पे पड़ता है तो वहाँ पे कर्ता प्रधान होता है, और कर्ता जब प्रधान होता है तो ऐसी क्रिया जो है अकर्मक क्रिया कहलाती है। इस प्रकार आपने क्रिया के परिभाषा, उसके सामान्यतः भेद और उसकी उदाहरण को भी आपने समझा है। आशा करते हैं ये क्लास आपको अच्छा लगा होगा। चैनल को यदि आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। मिलेंगे अगली क्लास में। जय हिंद, शुक्रिया।